Helo dosto, आज मैं लाया हूँ टेंथ class के लिए math coordinate geometry यानी निर्देशांक ज्यामिति, ठीक है। तो अब हम इसको शुरुआत करेंगे, निर्देशांक ज्यामिति आज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसको समझाना चाहता हूँ। इसमें क्या होता है, चार अक्ष होते हैं। कौन कौन से चार अक्ष होते हैं? ये होता है एक्स अक्ष, ये होता है वाई अक्ष। अगर हम इसको ही रिप्लेस कर दें तो ये होता है नेगेटिव एक्स अक्ष और ये होता है नेगेटिव वाई अक्ष, ठीक है। इसमें हम कहते हैं प्रथम चतुर्थांश, प्रथम चतुर्थांश, ठीक है। इसे कहते हैं द्वितीय चतुर्थांश, द्वितीय चतुर्थांश। इसे कहते हैं तृतीय चतुर्थांश, इसे कहते हैं चतुर्थ, चतुर्थ चतुर्थांश, चतुर्थ चतुर्थांश, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। इसमें सभी पॉजिटिव होते हैं। क्या होते हैं? सभी पॉजिटिव होते हैं। एक, दो और तीन। हमने यहाँ लिख दिया एक, ये दो और ये लिख दिया तीन। ये होते हैं निगेटिव, ठीक है। अगर मैं इधर चलूँ तो भी निगेटिव, इधर चलूँगा तो भी निगेटिव, इधर चलूँगा तो भी निगेटिव। एक, दो और तीन, इधर पॉजिटिव। तो अब मैंने देखा ये दोनों अक्ष इस दोनों में मिल रही हैं, एक्स अक्ष और वाई अक्ष। तो ये एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव होंगे। कैसे होंगी? दोनों पॉजिटिव। मैं दूसरे, दूसरे वाले में आया, मैंने देखा एक्स तो निगेटिव है इसमें, लेकिन वाई अक्ष कैसा है? प्लस का है। वाई अक्ष कैसा है दोस्तों? प्लस का है। ऐसे हम आए तीसरे पे। जब हम तीसरे पे आते हैं तो तीसरे में क्या होता है? दोनों निगेटिव होती हैं। जब हम चौथे में आते हैं तो क्या होता है? पहला तो पॉजिटिव होता है, सॉरी एक्स अक्ष कैसा है इसमें? पॉजिटिव, और वाई अक्ष कैसा है? निगेटिव। वाई अक्ष कैसा है? निगेटिव। मैं दोबारा इसको समझाता हूँ। एक्स अक्ष ये हो गई प्लस का, वाई अक्ष ये हो गई प्लस हो गया, ये एक्स अक्ष निगेटिव हो गई, वाई अक्ष प्लस की हो गई। अब हम इधर आते हैं इस वाले में, इस वाले में एक्स अक्ष भी निगेटिव है और वाई अक्ष भी निगेटिव है। यहाँ पर क्या आ गया? एक्स अक्ष पॉजिटिव है और यहाँ पर वाई अक्ष निगेटिव है, ठीक है। हम इसको कैसे डिनोट करते हैं? हम इसको ऐसे ही तो दिखाते हैं, X comma Y, X comma Y ऐसे तो दिखाते हैं। तो जो एक्स अक्ष होती है दोस्तों, ये एक्स अक्ष को हम कहते हैं भुज, क्या कहते हैं? भुज। और जो बाई अक्ष होती है हम इसको कहते हैं और कोटि। क्या कहते हैं? कोटि। वाई अक्ष को हम क्या कहते हैं? कोटि। ठीक है, वाई अक्ष को कोटि कहते हैं। तो इंग्लिश में अगर हम देखें तो इसे कहते हैं एब्सिसा। कैसे कहते हैं? एब्सिसा। एब्सिसा कहते हैं इसे। इंग्लिश में अगर हम इसको कहेंगे तो क्या कहेंगे? एब्सिसा। और इसको क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ऑर्डिनेट। क्या कहते हैं इसे? ऑर्डिनेट। दोबारा समझिए, ये एक्स जो होती है एक्स, इसे कहते हैं भुज, और ये वाई जो होती है वाई, इसे कहते हैं कोटि। ठीक है, ये आपको समझ में आ रहा है? मैं इसको मिटा देता हूँ। यह भुज और कोटि हो गई। अगर आपसे ये पूछता है कि बिंदु दे दिया उसने, क्या दे दिया? बिंदु दे दिया, बिंदु दो कॉमा तीन, तो इसमें भुज कोटि बताओ। तो ये हो दो क्या हो गया? ये भुज हो गया, और ये तीन क्या हो गया? ये कोटि हो गया। तीन क्या हो गया? कोटि हो गया। तो बस सिंपल सा रहता है इसमें। मैं कुछ चीज़ें आपको बताने के बाद फिर मैं क्वेश्चंस पे आऊँगा। आज कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा, फिर नेक्स्ट क्लास में आपको पूरी कराऊंगा। ठीक है, आप क्या करेंगे, इस वीडियो को पॉज करेंगे, पॉज करने के बाद इसको नोट करेंगे, नोट करने के बाद में फिर दोबारा से स्टार्ट कर देंगे आगे के लिए। ठीक है, दूरी का सूत्र देखते हैं। क्या देखते हैं? दूरी का सूत्र। दूरी का सूत्र क्या होता है? मैंने कहा एक बिंदु P है और एक बिंदु क्या है? Q है, और इसके बीच की दूरी क्या है? D है। तो मुझे इस दूरी को ज्ञात करना है, PQ के बीच की दूरी। तो क्या होता है, इसके कोऑर्डिनेट मान लिया मैंने x one comma y one, और यहाँ पर बिंदु दिए हैं x two comma y two. क्या लिखे हैं ये? X two comma y two. तो इसका फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? इसका फॉर्मूला था x two minus x one whole square, यहाँ पर y two minus y one का होल स्क्वायर। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर ऐसे ही लिख सकते हैं, नहीं, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं x one minus x two का होल स्क्वायर, यहाँ पर हो गया y one minus y two का होल स्क्वायर। ये ध्यान रखना है, हम, हम कोई भी कोऑर्डिनेट के लगाकर निकाल सकते हैं। अगर हम कहें x one minus x two, y one minus y two, इससे भी निकाल सकते हैं। हम कहेंगे x two minus y, x two minus x one, y two minus y one, इससे भी निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इससे भी हम निकाल सकते हैं। अब हम देखते हैं आगे, मिटा देते हैं इसको। संरेख देखते हैं, क्या देखते हैं? संरेख। आप क्या करेंगे, वीडियो को पॉज करेंगे, फिर इसको आगे देखेंगे। अब हम आपको समझाते हैं संरेख क्या होता है। संरेख, संरेख का मतलब होता है कोलीनियर, इंग्लिश में इसे कहते हैं कोलीनियर। कोलीनियर, कोलीनियर इंग्लिश में इसे क्या कहते हैं? कोलीनियर कहते हैं। अब कोलीनियर क्या होता है? जब दो या दो से अधिक बिंदु एक ही लाइन में हो, कहाँ पर हो? एक ही लाइन में हो। मैंने कहा कोलीनियर बताइए, एक ही लाइन में यहाँ पर खड़े हैं, तीन बच्चे खड़े हैं, एक बच्चा ये खड़ा है, दूसरा बच्चा ये खड़ा है, तीसरी बच्चा ये खड़ा है। अगर ये सीधे, अगर मैं एक लाइन खींच दूँ तो अगर ये सीधे एक ही लाइन में हो तो ये कहलाते हैं कोलीनियर या संरेख। इन्हें क्या कहते हैं? कोलीनियर या संरेख। ठीक है, ये क्या है? एक ही उसमें है, एक ही लाइन में है। काय में है? एक ही लाइन में है। तीन बिंदु हैं, तीनों एक ही लाइन में, दो होते तो दोनों एक लाइन में है, तो हम कह सकते हैं संरेख है। दूसरा इसकी पहचान ये है कि अगर मैं दो बिंदुओं के बीच की दूरी लूँ, किसकी दूरी लूँ? दो बिंदुओं के बीच की दूरी लूँ, ये ए बी और फिर मैंने ली बी सी, तो ए सी जो है, ए सी क्या है? वो ए बी और बी सी दोनों की दूरी का योग होगा। दोबारा समझा देता हूँ, ए से लेके सी तक की दूरी, ए और बी इतनी दूरी और बी सी की दूरी, इनका योग होगा। क्या होगा? इनका योग होगा। तब क्या होंगे? संरेख होंगे। क्या होंगे? संरेख होंगे। जैसे कि मैंने कहा दो बिंदु ले लिए मैंने कोई भी, ये रहा ए बी और सी। मैंने कहा ये वाला बिंदु है मेरा दो कॉमा तीन, ये मेरा है चार कॉमा तीन, ये है मेरा पाँच कॉमा दो। इस तरीके से ले लिए बिंदु। मैं कहूँ ये संरेख है, क्या है? संरेख है। तो संरेख होने की कंडीशन क्या है भाई? इसके इसके बीच की दूरी और इसके इसके बीच की दूरी, इस टोटल के बीच की दूरी के बराबर होगी, तब ये आंसर आएगा हमारा कि हाँ ये संरेख है। अगर नहीं आता है तो ये संरेख नहीं है।
अगर मैं इनका क्षेत्रफल निकालूं, क्या निकालूं, क्षेत्रफल निकालूं, तो क्या होना चाहिए, क्षेत्रफल शून्य आएगा। क्षेत्रफल क्या आएगा, शून्य आएगा। हमेशा ध्यान रखो, कभी भी सीधी लाइन का कोई क्षेत्रफल होता है नहीं होता है। अगर मैं कह दूं ये बताओ इसका, तो ये त्रिभुज बन गया, इसका क्षेत्रफल होगा, ठीक है। अब मैं कहूँ इसका बताओ तो आप क्या कहेंगे, ये चतुर्भुज हो गया, इसका क्षेत्रफल हो गया। लेकिन सीधी लाइन का कोई क्षेत्रफल नहीं होता। तो सीधी लाइन का क्षेत्रफल क्या होगा, जीरो होगा। क्या होगा, जीरो होगा। आप इसको पॉज करें और इसको आराम से उतार लें। अब सबसे पहला सवाल दिया है, क्या दिया है उसमें, मिटा देता हूँ। सबसे पहला सवाल देखिएगा 7.1 exercise का। अब हम exercise पे आते हैं, exercise स्टार्ट करते हैं 7.1, 7.1 स्टार्ट करते हैं। 7.1 में क्या करते हैं हम, हमने कहा तीन बिंदु दिए हैं। सबसे पहला सवाल देखिएगा, पहला सवाल कह रहा है दो कॉमा तीन और चार कॉमा वन के बीच की दूरी बताना है। क्या बताना है, के बीच की दूरी बताना है। तो मैं क्या करूँगा, इसको एक्स वन मान लूँ, इसको वाई वन, एक्स टू और ये हो गया वाई टू। इसी से तो हमने किया है। तो यह सूत्र क्या होता है, बीच की दूरी का सूत्र क्या होता है, बीच की दूरी का सूत्र होता है x one minus x two का whole square y one minus y two का होल स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पर कितना आ गया, एक्स वन कितना है मेरा दो, एक्स टू कितना है माइनस के चार, होल स्क्वायर प्लस तीन माइनस वन का होल स्क्वायर कितना आ गया, दो दूनी चार हो गया, चार में से दो गया दो बचा, चार बचा, यहाँ दो में से एक गया तो चार बचा। कैसे हुआ ये दोबारा समझ लो। दो में से यहाँ पर चार में से दो गया तो कितना बचा, माइनस के दो का होल स्क्वायर, यहाँ कितना बचा दो का होल स्क्वायर, और ये आया मेरा दो दूनी चार हो गया और ये भी दो दूनी चार हो गया, तो ये कितना आ गया आठ हो गया। कितना आ गया आठ आ गया। ठीक है, आठ को हम क्या लिख सकते हैं, आठ को हम लिख सकते हैं ऐसे एलसीएम ले लो, दो दूनी चार, दो चौक आठ, दो दूनी चार और दो एकम दो। तो यहाँ पर कितने जोड़ा बनाना है हमें, अंडर रूट से बाहर निकालना है, तो इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, थोड़ा सा इधर इधर देख लें आप, यहाँ लिख दिया मैंने अंडर रूट दो गुणा दो गुणा दो, तो एक जोड़ा बना तो दो बाहर आ गया और दो रह गया अंदर। ये इतना मात्रा क्या हो गया, इनके बीच की दूरी हो गई। इतनी मात्रा क्या हो गया दोस्तों, इनके बीच की दूरी हो गई।
ठीक है, इसे पॉज करो, आराम से उतार लो। ठीक है, इसी तरीके के चारों क्वेश्चंस हैं, इनके बीच की दूरी भी हमसे पूछ रहा है, तो हम सारे निकाल देंगे इसी तरीके से। क्या निकाल देंगे? सभी निकाल देंगे। अगर एक सवाल ऐसा होता, कैसा होता सवाल आ रहा होता, ए कॉमा बी यहाँ पर है A minus A comma minus B, इनके बीच की दूरी बताओ, तो कुछ नहीं करना था, हमने डी लिख दिया यहाँ पर, और यहाँ पर लिखना है ए माइनस ए का होल स्क्वायर, ये माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस, प्लस बी माइनस, और ये माइनस हो गया तो क्या हो जाएगा प्लस होल स्क्वायर। ये आ गया टू ए का whole square plus two B का होल स्क्वायर। अगर मैंने इसको लिख दिया तो कितना आ गया, दो दूनी चार एक स्क्वायर, ये आ गया दो दूनी चार बी स्क्वायर। चार मैंने कॉमन ले लिया, इसका मतलब दो बाहर आ जाएगा अंडर रूट के, ये आ गया A square plus B square. ये मेरा क्या हो गया, आंसर हो गया, इनके बीच की दूरी हो गई। ठीक है दोस्तों, आगे करता हूँ मैं, इसको मिटा देता हूँ, आपका पॉज करें और उसको नोट करें। ठीक है, दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरा सवाल हम आपसे कह रहे हैं कि अनुच्छेद 7.2 जो कि पीछे दिया है किताब के, आपको उसको देखना है। इस तरीके से दिया हुआ है, यहाँ पर दिया है फोर कॉमा जीरो और इसके आगे दिया है फोर कॉमा छः कॉमा जीरो। इसके बीच की दूरी निकालनी है हमें, तो कुछ नहीं है, यहाँ से लेके और यहाँ तक की दूरी निकालनी है, तो कुछ नहीं करेंगे, यहाँ लिख देंगे चार कॉमा जीरो और यहाँ पर छः कॉमा जीरो, तो अंडर रूट हम लगा देंगे x minus x one, x one x two, y one y two, तो आ गया x one minus x two का whole square y one minus y two का होल स्क्वायर। यहाँ आ गया मेरा चार माइनस छः का होल स्क्वायर, यहाँ आ गया जीरो माइनस जीरो, भाई जीरो तो आएगा, y two minus y one, तो यहाँ कितना आ गया दो बचा, यहाँ पर बचा माइनस दो का होल स्क्वायर, यहाँ बचा जीरो, तो यहाँ कितना आ गया, स्क्वायर हट जाता है तो दो दूनी चार हो गया, तो क्या आ गया दो आ गया। हमेशा ध्यान रखो, अगर किसी संख्या माइनस की है, माइनस पर स्क्वायर चढ़ा है, तो समझ लो धनात्मक संख्या प्राप्त होगी। क्या प्राप्त होगी, धनात्मक संख्या होगी। दो दूनी चार आ गया, चार का रूट कितना आएगा, दो आएगा। तो दो मात्रा किसके बीच की दूरी हो गई।
इसी तरीके से छत्तीस कौमा पाँच है, हम उसका भी निकाल सकते हैं। तीसरा सवाल क्या कह रहा है, तीसरा सवाल देखते हैं। तीसरा सवाल कह रहा है कि तीन बिंदु दिए हैं, ये संरेख हैं या नहीं है। तीन बिंदु दिए हैं उसने, ये संरेख हैं या नहीं है। तीन बिंदु संरेख, ये देखिए एक बिंदु दे दिया ए, दूसरा है बी और तीसरा है सी। ये कितना आ गया, एक कॉमा पाँच आ गया, ये दो कॉमा तीन आ गया और ये माइनस दो आ गया और ये माइनस का ग्यारह आ गया। ठीक है, माइनस का दो आ गया, माइनस का दो। तो मैंने बताया है कि अगर ये संरेख है तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी इन दोनों दूरियों के बराबर आना चाहिए। मैंने कहा ए और सी बराबर ए बी, ए से लेके कहाँ तक, बी तक, और बी से लेके कहाँ तक, सी तक, ये दूरी आनी चाहिए, तब हमारा ये संरेख होगा। दूरी के लिए क्या फार्मूला लगाते हैं, हमने लगा दिया यहाँ अंडर रूट, यहाँ पर भी अंडर रूट, प्लस का चिन्ह अंडर रूट, ठीक है, ए और सी, तो ए से कितना, एक माइनस दो, तो प्लस का होल स्क्वायर, ए सी है ना, ए और सी देखना है, ध्यान रखना, ए से सी तक, प्लस कितना आ गया, माइनस के पाँच माइनस ग्यारह, माइनस आ गया देखो पाँच आ गया प्लस का, माइनस के पाँच आ गया, ये हो गया ग्यारह होल स्क्वायर। हमने लिया कितना, ए और बी, ए से लेके बी तक देखो तो एक माइनस के दो का होल स्क्वायर प्लस पाँच माइनस तीन, पाँच माइनस तीन का होल स्क्वायर। अब आते हैं आगे, बी से सी देखो तो कितना आ गया, दो माइनस दो का होल स्क्वायर, सॉरी दो माइनस दो तो कितना हो गया, प्लस का, प्लस का दो का होल स्क्वायर, यहाँ आ गया प्लस, यहाँ आ गया तीन प्लस ग्यारह का होल स्क्वायर। दूरी यही तो आनी चाहिए। अगर मैं देखता हूँ यहाँ हो गया तीन और यह हो गया पाँच तो ग्यारह, तीन तिया नौ होते हैं और यहाँ होगा सोलह, सोलह का कितना होता है, दो और एक तीन, तीन का स्क्वायर कर दिया नौ आ गया, पाँच और सोलह, सोलह का कितना होता है, दो सौ छप्पन होते हैं। स्क्वायर याद कर लेना आप। यहाँ हो गया माइनस वन यानी एक आ गया, दो में से एक गया तो एक बचा, एक का स्क्वायर हो गया, दो हो गया तो दो दूनी कितने हो गए, चार हो गए। ठीक है, आगे देखते हैं हम, प्लस यहाँ पर कितना हो गया, दो दूनी चार हो गया, चार सॉरी दो और दो चार हो गए, चार का सोलह हो गया और ये चौदह, चौदह का हो गया एक सौ छियानवे। ठीक है, हमने यहाँ पर लिख दिया, ये दोनों को जोड़ दिया नौ और इसको जोड़ा तो दो सौ पैंसठ आ गया रूट में, बराबर अंडर रूट पाँच आ गया और यहाँ पर आ गया छः छः बारह और ये दस और ग्यारह दो सौ बारह, दो सौ बारह आ गया। दोस्तों ये और ये दोनों को जुड़ जाएंगे, नहीं जुड़ेंगे, क्योंकि ये कैसी है, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या है। कैसी है, अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या कभी भी जुड़ती नहीं है। अगर हमारे पास क्या होता, ऐसे होता पाँच अंडर रूट अंडर दो अंडर रूट पाँच और तीन अंडर रूट पाँच, यानी कि अंडर रूट के अंदर की संख्या समान होती तब हम बाहर वाली संख्याओं को जोड़ सकते हैं। तीन और दो कितना हो जाता, पाँच अंडर रूट पाँच। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। जब परिमेय संख्या अंदर वाली अपरिमेय संख्या होती है तो वो समान होनी चाहिए अंडर रूट के अंदर। यहाँ पर समान नहीं है तो नहीं जुड़ेंगी, तो ये आपस में कैसी है, बराबर नहीं है। कैसी है, बराबर नहीं है। तो ए बी बी सी और सी संरेख नहीं है, तो यहाँ लिख दोगे ए कॉमा बी और सी संरेख नहीं है, जगह नहीं है नीचे इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया संरेख नहीं है। ठीक है, वीडियो पॉज करो और दोबारा इसको देख लो। आगे देखते हैं, आगे सवाल कह रहा है, अगला सवाल है चौथा सवाल देखिए आप लोग कि त्रिभुज ए बी और सी के निर्देशांक दिए गए हैं और ये संरेख हैं या नहीं है। आप अपनी किताब 7.1 exercise का चौथा सवाल देखिएगा। ये एक त्रिभुज के निर्देशांक दे दिए हैं, क्या दे दिए हैं निर्देशांक। ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये कितना हो गया, सी हो गया। ये कह रहा है पाँच कॉमा माइनस दो, ये आ गया पाँच कॉमा माइनस दो और ये कितना आ गया छः कॉमा चार, छः कॉमा चार, ये कितना आ गया सात कॉमा माइनस दो, सात कॉमा माइनस के दो।
अगर मैं कहूँ इनके बीच की दूरी अगर मैं निकालूं, इसकी, इसकी, इसकी और इसकी, अगर कोई भी दो भुजाएं अगर समान आ जाती हैं तो वो कैसा त्रिभुज होगा? समद्विबाहु, क्योंकि समद्विबाहु, बाहु माने भुजाएं, समान दो भुजाएं तो सम, समद्विबाहु त्रिभुज होगा, उसके बीच की दूरी समान है। अगर मैंने कहा ए बी निकालता हूँ तो ए बी क्या हो गया? अंडर रूट पाँच माइनस छः, इन दोनों की बात की है, ए मतलब ये, बी मतलब ये का होल स्क्वायर, यहाँ पर आ गया चार माइनस दो माइनस चार, माइनस के दो माइनस के चार, तो प्लस हो गया होल स्क्वायर। तो मैंने ए बी निकाला तो कितना आया, छः में से एक गया तो एक बचा, कितना बचा, माइ एक बचा, प्लस चार में से दो गए तो दो का स्क्वायर हो गया। तो कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया एक प्लस चार आ गया अंडर रूट पाँच। कितना आ गया, अंडर रूट पाँच आ गया। दोबारा समझो, चार माइन दो माइनस के चार प्लस के दो में घटा दिए तो दो दूनी चार हो गया, पाँच बचा माइनस का वन बचा, जोड़ दिया तो रूट पाँच आ गया। ये आ गया ए और बी। मैं बी सी निकाल के देखता हूँ, यहाँ पर बी सी मैं यहीं निकाल दे रहा हूँ, बी और सी। बी सी मैंने देखा छः माइनस सात हो गया, होल स्क्वायर हो गया अंडर, यहाँ पर और आगे क्या लिख सकते हैं, माइनस दो माइनस चार, माइनस का दो, सॉरी चार माइनस और प्लस हो गया चार। छः में से मैंने सात घटा दिया तो आप कहेंगे छः माइनस सात तो एक बचता है, और चार में से दो घटा दिया तो प्लस के दो हो गए, तो यहाँ कितना आ गया, यहाँ आ गया एक, यहाँ बचा छः, छः छः छत्तीस, तो ये आ गया अंडर रूट एक सैंतीस, भाई छत्तीस और एक सैंतीस। यहाँ पर भी देखते हैं कहीं गलत तो नहीं हो गया, दोबारा से, ओहो गलत हो गया, ये माइनस के चार होगा, कितना होगा माइनस के चार, तो माइनस के छः हो गए, माइनस के छः की घात दो, तो यहाँ कितने आ गए छत्तीस आ गए, छंग छत्तीस और एक सैंतीस। अब हमारे पास दो भुजाएं तो समान आ गई, ए बी और बी सी कैसी हो गई, समान हो गई। इसका मतलब अगर ये सम दो भुजाएं तो समान है, समद्विबाहु तो है। अब वो तीसरी भुजा अगर अलग आती है तो समद्विबाहु होगा, तीसरी भी समान आ जाती है तो कैसा होगा, सम, तो समबाहु होगा। हम निकालते हैं ए और सी, ए और सी का देखो, ए कितनी है पाँच माइनस के सात होल स्क्वायर, यहाँ निकालते हैं माइनस का दो प्लस का दो, भाई माइनस का ये है, ये भी माइनस का, दोनों तो एक ये माइनस आ गया और ये माइनस था तो ये प्लस हो गया होल स्क्वायर। अगर हमने इसको निकाला तो कितना आया, सात में से पाँच गए तो दो बचे, दो का होल स्क्वायर हो गया और यहाँ जीरो हो गया, तो अंडर रूट में कितना है चार, चार का कितना होता है दो। तो दो भुजाएं समान हैं इसकी, तीसरी भुजा अलग है, तो हम कह सकते हैं ये समद्विबाहु त्रिभुज है। तो समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है। कौन सा त्रिभुज है? समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी है। ठीक है दोस्तों, बच्चों आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। ठीक है, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं अगले, जितने भी सवाल आपके बचे हुए हैं मैं अगली क्लास में आपको करा दूंगा। ठीक है, थैंक यू।